यह आप देख सकते हो बाइक आ गई है हेलो दूस्तों टेक्निकला मेरी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज किस वीडियो में हम बहुत दिन के बाद एक आड़ उन बाइक का मोड़ी इंस्टॉल करने वाले हैं वो बाइक है के एटियम सूपर ड्यूक तो वीडियो पस न देगी तो लाइक करें चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट आप इस बाइक मॉड को डाउनलोड कर लीजे इसका डाउनलोड लिंक आपको डिसिप्टरन में मिल जाएगा इस Byte Mode को डाउनलोड करने के बाद आपको इससे दिखाए देगा इसको इससे कीजिए एक्षा करने के बाद एक फोल्डर आएगा उसको पिन कीजिए इसको पिन करने के बाद GT5 में फोल्डर को पिन कीजिए GTFI main folder को pin करने के बाद mods में जाईए उसका बाद update, xc4, dlc packs उसका बाद एक शाक के अब फोल्डर पर आ जाए याने बाद यहाँ KSD का एक फोल्डर दिख रायनास को GTFI dlc packs पर dragon drop कीजिए dragon drop करने के बाद back जाईए back अने बाद यहाँ readme का इतर दिख रायनास को open कीजिए इसको open करने के बाद यहाँ आपके एक line मिलेगी item dlc packs ksd item इस line को copy कीजिए copy करने के बाद back जाईए back अने बाद open av को open कीजिए open av open हने के बाद edit mode पर क्लिक कीजिए यह उसका बाद marks में जाईए उसका बाद update उसका बाद update.rpf common data उसका बाद नीचा जाईए नीचा बाद यहाँ dlc list xml के टेक जिक रायनास को right click कीजिए right click करने के बाद edit में जाईए edit में जाने के बाद नीचा जाईए नीचा बाद last में copy की हुई line को यहाँ paste कीजिए paste करने के बाद से हो कीजिए तो दोस्तों हमारा installation हो चुका है done चलो अब gtf open करते हैं तो दोस्तों gtf open करने के बाद आप कौन सब भी trainer से इस bike को spawn कर सकते हो model name आपको manually type करना होगा ksd enter कीजिए यह आप देख सकते हो बाइक आ गई है आप देख सकते हो बाइक आ गई है आप आप झाल झाल इसमें आपको एक लाइवरी भी मिल जाएगी झाल झाल तो दोस्तों यही थाच वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद एगा तो लाइक करें शेयर करें और इसी तरह के वीडियो के लिए अमरे स्योटुप चानल को सब्सक्राइब कीजिए त. झाल को थाइवरी थाईवर्ण। झाल झाल को जाईवर्ण। झाल झाल